बादशाह अकबर का दरबार सजा हुआ था। आज बादशाह अकबर बीरबल से कहते हैं, बीरबल काफ़ी समय हो गया है, तुमने हमें कोई कहानी नहीं सुनाई जिससे हमें अच्छी सीख मिल सके। तब बीरबल कहता है कि ठीक है महाराज, मैं आपके सामने एक कहानी पेश करता हूँ।
तब बीरबल कहते हैं कि आज की कहानी का शीर्षक है मूर्खों से सावधान रहना, क्योंकि अगर आपने मूर्ख व्यक्ति को कुछ समझाया है तो वह भी एक खतरनाक हो जाता है। एक जंगल में एक तोता पेड़ के ऊपर बैठा हुआ था। रात का समय था और उसी पेड़ के नीचे तीन बंदर आपस में उछल कूद कर रहे थे और सूखी पत्तियों के ढेर को इकट्ठा कर रहे थे। तभी उन तीन बंदर में से एक बंदर कहता है, भैया अब इस ढेर में आग लगा देते हैं। तब दूसरा कहता है कि आग को इधर उधर ढूंढने की क्या ज़रूरत है, ये जो हवा में आग के गोले बह रहे हैं उन्हीं को ले लो और इस पत्ते में डाल दो, आग अपने आप लग जाएगी। वो मूर्ख बंदर जुगनू को आग की चिंगारी समझ रहा था। ये बात तोते को समझ नहीं आई और उसने कहा कि बंदर भाई, ये जुगनू है, इनसे आग नहीं लगेगी, दो पत्थर को रगड़ कर आग लगाई जा सकती है। तीनों बंदर में से किसी ने भी उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया और उसे वहां से चले जाने को कहा। कुछ देर बाद तीनों बंदरों ने जुगनू को अपने हाथों में पकड़ लिया और उस सूखी पत्तियों के ढेर में छोड़ दिया और उसे हवा देने लगे। ये सब देख के तो तोते से रहा नहीं गया। उसने कहा, बंदर भैया, ये सब करने से आग नहीं चलेगी, तुम दो लकड़ियों को आपस में रगड़ के देखो, उससे चिंगारी निकलेगी और आग लग जाएगी। तोते के बार बार टोकने का असर ये हुआ कि उन बंदरों को गुस्सा आ गया और उसमें से एक बंदर ने उसे पकड़ के ज़मीन पे गिरा दिया और ज़मीन पे गिरते ही तोते के प्राण निकल गए। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि मूर्ख को समझाने में अपना कीमती समय बर्बाद ना करें। तभी अकबर बोलते हैं कि कहानी तो बहुत ही अच्छी है बीरबल, पर हम सोच रहे हैं कि क्या उन बंदरों की तरह हमारे राज्य में भी मूर्ख होंगे? तब बीरबल कहते हैं कि क्यों नहीं जहाँपनाह, ज़रूर होंगे। तब अकबर कहते हैं कि अच्छा, तो हम इतने बड़े राज्य में कम से कम चार मूर्खों से मिलना चाहते हैं और इसके लिए हम आपको सात दिन की मोहलत देते हैं। तभी बीरबल कहते हैं कि ठीक है, मैं आपके लिए चार मूर्खों की व्यवस्था करता हूँ।
तभी बीरबल अपने घर में रात को घूम रहे होते हैं और सोच रहे होते हैं कि आखिर मूर्खों को ढूंढना भी कोई काम होता है क्या। तभी उनकी नज़र एक आदमी पे पड़ती है जो अंधेरे में कुछ ढूंढ रहा होता है। तब वो वहाँ पे जाते हैं और उससे पूछते हैं, क्या हुआ मित्र, तुम क्या ढूंढ रहे हो?
तब वो व्यक्ति पूछता है कि आप कौन हैं? तब बीरबल कहते हैं कि मैं बीरबल हूँ और इतनी रात को तुम यहाँ क्या ढूंढ रहे हो और तुम्हारा क्या नाम है? तब वो कहता है कि मेरा नाम इलियास है और मैं यहाँ अपनी सोने की मोहर जो मुझसे गिर गई थी उसको तलाश कर रहा हूँ। तब बीरबल कहते हैं, अच्छा सोने की मोहर, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि वो कब और कहाँ पे गिरी थी? शायद मैं आपकी कोई मदद कर सकूँ। तब वो व्यक्ति बोलता है कि बीरबल जी, मेरे सोने की मोहर वहाँ अंधेरे में गिरी थी। तब बीरबल चौंक जाते हैं और कहते हैं कि अगर आपकी मोहर वहाँ अंधेरे में गिरी थी तो आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं? तब वो व्यक्ति कहता है कि अजीब मूर्ख हैं आप तो बीरबल जी, आंखें अंधेरे में नहीं रोशनी में कुछ देख पाती है, इसीलिए तो मैं अपने सोने की मोहर को यहाँ रोशनी में ढूंढ रहा हूँ। तब बीरबल मन ही मन सोचते हैं कि ये तो बड़ा मूर्ख साबित हो गया है, इसे जहाँपनाह के सामने ले जाया जा सकता है। तब बीरबल इलियास से कहते हैं कि तुम कल बादशाह अकबर के दरबार में आ जाना, वो तुम्हें तुम्हारी खोई हुई मोहर के साथ-साथ और भी बहुत सारी सोने की मोहरें दे देंगे। तब इलियास कहता है कि ऐसा ही है तो फिर मैं कल ज़रूर आ जाऊंगा, अभी मैं चलता हूँ। तब बीरबल मन ही मन सोचते हैं कि एक मूर्ख तो मुझे मिल ही चुका है, तो बाकी के तीन भी आसानी से मिल सकते हैं, मुझे बाहर चल के ढूंढना चाहिए। तभी बीरबल थोड़ा आगे चलते हैं तो उन्हें चार जने बैठे हुए दिखाई देते हैं। वो उनसे कहते हैं, अरे मित्रों, आप लोग यहाँ पे ऐसे उदास क्यों बैठे हैं? तब उनमें से एक जना कहता है कि हम दूर से आए हैं और हमारे पिताजी ने हमें चार गिनती गिन के बताया है कि तुम चार भाई जा रहे हो, लेकिन अब जब हम हमारी गिनती गिन रहे हैं तो हम तीन ही गिन पा रहे हैं, हमारा एक भाई कहीं गुम हो गया है। तब बीरबल मन ही मन सोचते हैं, ये तो चारों यहाँ मौजूद है, फिर खोया कौन है? तब बीरबल उनमें को कहते हैं कि आप में से कोई एक गिनती करके मुझे बता सकता है क्या? तब एक जना गिनती करता है, ये देखो, ये एक भाई, दूसरा भाई और तीसरा भाई, वो अपने आप को नहीं गिन पाए। जो भी उनमें से गिनती करता है वो खुद को गिनना तो भूल ही जाता है, इसलिए उसका आंकड़ा तीन पे आके ही रुक जाता है और वो ये सोचते हैं कि हमारा एक भाई गुम हो गया है।
तब बीरबल उन्हें कहते हैं कि मैं आप सबसे वादा करता हूँ कि आपका खोया हुआ भाई आपको कल मिल जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको कल सुबह बादशाह अकबर के दरबार में आना होगा। तभी उन सब में से एक भाई कहता है, हाँ अवश्य, हम कल दरबार पहुँच जाएंगे। अगले दिन फिर बादशाह अकबर का दरबार सजता है और बीरबल सामने से आते हुए दिखते हैं। तब अकबर कहते हैं कि आपके चेहरे की रौनक देख के लगता है कि आपको सारे मूर्ख मिल चुके हैं। तब बीरबल कहते हैं कि आपने सही कहा जहाँपनाह, इत्तेफाक से मेरी ये खोज सिर्फ एक दिन में पूरी हो चुकी है। तब बादशाह अकबर कहते हैं कि हमसे और इंतज़ार नहीं हो रहा बीरबल, हम मूर्खों को देखने के लिए बेचैन हो रहे हैं। तब बीरबल कहते हैं कि अवश्य जहाँपनाह, मैं आपकी ये बेचैनी अभी दूर कर देता हूँ, और वो उन सबको दरबार में बुलाता है। ये लीजिए जहाँपनाह, जिन्हें आप देखना चाहते थे वो सब आपके सामने हैं। तभी बादशाह अकबर कहते हैं कि मैं इन सबको देखना तो चाहता हूँ, लेकिन इसके साथ साथ वो किस्सा भी सुनना चाहता हूँ जिसे जानकर आपने इन सबको मूर्खों की श्रेणी में रखा है। तभी बीरबल बताते हैं कि इलियास की सोने की मोहर अंधेरे में गिर गई थी और वो उसे उजाले में ढूंढ रहा था, इसलिए मैंने इसे मूर्ख की श्रेणी में रखा। और ये चार जने भाई जो कि गिनती में अपने आप को गिन नहीं रहे थे और तीन भाई ही समझ रहे थे अपने आप को और मान रहे थे कि चौथा भाई इन सब से गुम हो गया है, इसलिए मैंने इन चारों को भी मूर्खों की श्रेणी में रखा। तब बादशाह अकबर कहते हैं कि हाँ, वाकई ये काम तो मूर्खों के ही हैं, पर बीरबल इन सब से मिलने के बाद अब मेरी बेचैनी और बढ़ गई है। मैं उन लोगों से मिलना चाहता हूँ जो मूर्ख नहीं महामूर्ख हो। तब बीरबल कहते हैं कि जी जहाँपनाह, वो भी आपके दरबार में मौजूद हैं। तब अकबर कहते हैं क्या वाकई? तब बीरबल कहते हैं जी जहाँपनाह, मैं आपको अभी मिलवा देता हूँ उनसे, सबसे बड़ा मूर्ख तो मैं हूँ। तब बादशाह अकबर चौंक जाते हैं और कहते हैं अरे ये कैसी बातें कर रहे हैं, आप तो बहुत ही समझदार और ज्ञानी हैं। तब बीरबल कहते हैं कि आपने सही कहा, लेकिन यहाँ पे मैंने पूरा एक दिन इस बेकार के काम में मूर्खों को खोजने में व्यर्थ कर दिया, इससे बड़ी महाबेवकूफ़ी और क्या होगी। मैं आपके दरबार में सलाहकार हूँ और मेरा काम आपको अच्छी सलाह देना है। तब बादशाह अकबर जोर से हंसते हैं और कहते हैं कि अब हम आपको बताते हैं कि यहाँ पे दूसरा महामूर्ख कौन है।
वो महामूर्ख और कोई नहीं, हम स्वयं है बीरबल, जिसने आपको इस बेकार के काम में लगा दिया। हम आ, आपकी बात से बिल्कुल सहमत है बीरबल कि मूर्ख को खोजना मूर्खता वाला ही काम है। तब बीरबल कहते हैं, लेकिन आपने बहुत ही शांत और अच्छे तरीके से अपनी गलती को मान लिया, ये काम तो समझदार वाला व्यक्ति ही कर सकता है। तब बादशाह अकबर कहते हैं कि बीरबल, आप वाकई कमाल हैं, आपने कितनी चतुराई से हमें हमारी गलती का एहसास भी करा दिया। सिपाहियों, इन मूर्खों को इनका इनाम देकर यहाँ से विदा करिए। तब जो चार भाइयों का समूह होता है उसमें से एक भाई कहता है कि हमें धन का लालच नहीं है, हम हमारे चौथे भाई के लिए यहाँ दरबार में आए हैं। तब बीरबल कहते हैं कि हाँ, मैं तो भूल ही गया था, आइए मैं आपको आपके चौथे भाई से मिलवाता हूँ। तब बीरबल उन्हें एक लाइन में खड़ा करते हैं और कहते हैं कि तुम पहले भाई हो, ये दूसरा, ये तीसरा और ये है तुम्हारा चौथा भाई जो कि तुम्हें लगता है कि गुम गया था। ये सुन के वो सब बहुत खुश हो जाते हैं और बीरबल को धन्यवाद कहते हैं। तब पास में खड़ा इलियास कहता है कि मुझे भी मेरी गुमी हुई सोने की मोहर दिलवा दीजिए बादशाह अकबर, मुझे वो बहुत ज़रूरी है और मुझे उसे लेना ही है। तब बीरबल कहते हैं कि आप बिल्कुल चिंता मत करिए, हमने पहले से ही आपकी सोने की मोहर को ढूंढ के रखा हुआ है और आपके इनाम के साथ वह भी साथ में ही है। तब सभी जने बादशाह अकबर और बीरबल की जय जयकार करते हैं।